पितोडागर जिले के बेरिनाग विकासखंड अंतरगत चौडमन्या चचरेद गाउं में गुलदार द्वारा चार साल की एक बच्ची को घर के आगन से उठा ले गया बच्ची की चीक सुनकर परिजन गुलदार के पीछे जंगल की तरब भागे लेकिन बच्ची और गुलदार का कुछ पता नहीं चल सका वन्दिभाग की टीम भी बच्ची की खोजबीन में चुटी रही तीन घंटे तक खोजबीन के बाद घर से तीन किलोमेटर दूर बच्ची का ख्षत विक्षत शौबरामद हुआ है प्राप्त जानकारी के अनुसार गुरुवार शाम करीब साथ बजे ग्राम चचरेत निवासी शंकरदत की चार साल की बिटी राखी अपने घर के आगन में खेल रही थी इस बीच घर के पास ही जाडियों में चिपे गुलदार ने घात लगाकर बच्ची पर हमला कर दिया गुलदार बच्ची को जबडे में दबाकर जंगल की तरफ भागा बच्ची की चीक सुनकर परिजन भागे भागे बाहर आये और गुलदार के पीछे दोर लगा दी लेकिन तब तक गुलदार जंगल में कहीं गायब हो गया सूचना पर वन ख्षितराधिकारी चंद्रा मेहता समेत वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और सर्च अभियान चला कर तीन घंटे बाद देर रात बच्ची का शव बरामद किया गया इधर घटना स गाउं में दहश्चत का माहौल है ग्रामिनों ने गुलदार को पकरने के लिए पिंजरा लगानी की मांगी है